शाम के नाश्ते के लिए अक्सर लोगों को कुछ चटपटा Snacks चाहिए, जो टेस्टी भी हो और फटाफट से बन भी जाए। तो आज मैं ऐसी ही रेसिपी बना रही हूँ, मसाला पाव की रेसिपी। सिर्फ 10 मिनट में बन जाती है और बच्चे हो या बड़े हो सभी को यह बहुत पसंद आती है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस मसाला पाव की रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है चार बिल्कुल फ्रेश पाव और इसे हमें बीच से इस तरह से कट लगाना है। एक साइड से जुड़ा रहे ऐसा हमें इसे कट लगाना है। ये देखिए इस तरह से। तो चारों पाव को हम इसी तरह से कट लगा लेंगे और फिर इसके बाद हम पैन गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बटर और इसे हम रोस्ट कर लेंगे दोनों साइड से। तो पाव को इस तरह से दोनों साइड से फैला करके हम इसे हल्का सा रोस्ट करेंगे ताकि ये सॉफ्ट भी रहे, बिल्कुल ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। तो ये देखिए इसे मैंने रोस्ट कर लिया है, इसी तरह से हम बाकी के भी कर लेंगे। तो ये हो चुका है, अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और फिर से हम इसमें डालेंगे तेल। एक बड़ा चम्मच तेल मैंने डाला है और इसमें ये बटर डाल देंगे एक चम्मच। जब तेल गर्म हो जाए तो हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। तो यहाँ पर दो हरी मिर्च और दो तीन लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है बारीक बारीक काट करके, क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसे हमें हल्का सा रोस्ट कर लेना है, यानी कि जब ये हल्का सा पक जाए तब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो एक बार इस तरह से हम इसे मिक्स कर देते हैं और ये देखिए हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे प्याज। यहाँ पर मैंने दो प्याज बारीक कट करके ले लिया है और प्याज को भी हमें हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। जब हल्का सा गोल्डन हो फ्राई हो जाए तब हम इसमें डालेंगे सब्जियाँ। तो एक दो मिनट तक प्याज को हमने पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे सब्जियाँ। तो यहाँ पर लिया है मैंने बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और बिल्कुल बारीक बारीक सा काट करके ले लिया है एक गाजर। तो एक गाजर और एक शिमला मिर्च लिया है और इसे भी हम इस तरह से मिक्स करके सब्जियों को भी हमें हल्का सा पका लेना है। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो यहाँ पर टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब मैंने हल्दी पाउडर डाला है और आधा छोटा चम्मच मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच पाव भाजी मसाला। तो पाव भाजी मसाला अगर नहीं है आपके पास तो आप थोड़ा सा धनिया मसाला अधिक डाल दें और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दें उसकी जगह पे। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। यहाँ पर दो टमाटर मैंने बारीक काट करके डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से और इसे हम ढक करके दो मिनट तक पकाएंगे धीमी आंच पे, ताकि सब्जियां जो हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो इसे ढक देते हैं और ये देखिए सब्जियां जो हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। बहुत ज़्यादा भी हमें इसे नहीं पकाना है, यानी कि थोड़ी सी क्रंचनेस इसमें रहनी चाहिए। तो सब्जियां जो है ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है।
आप चाहें तो हल्का सा इसे इस तरह से मैश कर सकते हैं। तो जब सब्जियाँ हो जाए तब हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला इस तरह से डाल देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते। और अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे ये नींबू का रस। तो यहाँ पर एक चम्मच मैंने यहाँ पे नींबू का रस डाल दिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए, ये बिल्कुल स्टफिंग तैयार है, इसको हम निकाल लेंगे और अब हम इसे लगाएंगे पाव में। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इस तरह से जो पाव हमने सेक करके रखा था उसमें हम इस तरह से एक से डेढ़ चम्मच के करीब हमने डाल दिया है। और इसके ऊपर हम ये अनार के दाने डाल देंगे। अनार के दानों से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और ये प्याज डाल देंगे हल्का सा बारीक कटा हुआ। और आपको अगर इसमें ये डालना है भुजिया कोई सा भी तो आप डाल सकते हैं। अभी हम इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तो चारों ही मैंने इसी तरह से स्टफ़ कर लिया है। तो अभी हमें इसे हल्का सा गर्म करना है। तो जब आपको सर्व करना हो तब आप इसे हल्का सा इस तरह से गर्म कर लें। तो यहाँ पे बटर डाल करके हमने चारों ही पाव को इस तरह से दोनों साइड से सेक लिया है। आप चाहें तो इसमें एक चीज़ भी डाल सकते हैं, इससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए, ये हमारा बन करके रेडी हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसे हम सर्व करेंगे। तो दोस्तों, इतनी मज़ेदार रेसिपी फटाफट से बन जाती है और भूख भी मिट जाती है इससे। तो ये देखिए, हमारा भी ये बन के रेडी हो गया है। आप भी बनाइए और ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी ये कैसी लगी। तो इसे हमने सर्व कर दिया है थोड़े से प्याज और भुजिया नमकीन के साथ। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।